इस समय की बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि पूर्व मंत्री Choudhary Lal Singh को 14 नवंबर तक ED को सौंप दिया गया है, यानी कि रिमांड पर ED को सौंप दिया गया है। मैं आपको बता दूं कि मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार पूर्व मंत्री Choudhary Lal Singh को सीबीआई की विशेष अदालत ने चौदह नवंबर तक रिमांड पर जो है वो ED को सौंप दिया गया है। साथ ही साथ इस मामले में गिरफ्तार किए गए पूर्व मंत्री लाल सिंह को गहन पूछताछ के लिए विशेष न्यायाधीश के सामने पेश किया गया। ED के विशेष वकील अश्वनी खजूरिया ने 14 दिन की रिमांड मांगी, यानी कि रिमांड की मांग की गई। और उसके बाद मैं आपको बताती चलूं कि ये कहा गया कि यानी कि सुनवाई के बाद ED को जो है वो 7 दिन की रिमांड दी गई। मैं आपको बता दूं कि पहले जो है वो 14 दिन की रिमांड की मांग की गई, लेकिन वहीं पर ED ने फिलहाल 7 दिन की रिमांड जो है वो Choudhary Lal Singh को यानी कि ED को जो है वो सौंपी गई है। और साथ ही साथ जिस तरीके से लगातार हंगामा जो है वो देखने को मिला, लगातार जीएमसी की बात करें तो जम्मू जीएमसी के बाहर जो है वो Choudhary Lal Singh के सपोर्टर समर्थन करते हुए नजर आए। फिलहाल बड़ी खबर सामने आ रही है कि 7 दिन के रिमांड पर जो है वो ED को यानी कि Choudhary Lal Singh को ED को सौंप दिया गया है। और साथ ही साथ जिस तरीके से आ, उनके वकील की बात करें तो हालांकि Choudhary Lal Singh के वकील ने बीमारी का हवाला भी दिया और ये भी कहा गया कि रिमांड ना देने की मांग भी की गई, यानी कि ED के वकील ने जो है वो 14 दिन की रिमांड की मांग की और उसके बाद ED यानी कि जिस तरीके से 14 दिन की मांग की गई थी, लेकिन न्यायाधीश यानी कि कोर्ट ने जो है वो 7 दिन की रिमांड की सुनवाई दी और उसके बाद जब Choudhary Lal Singh के वकील ने जो है वो रिमांड ना देने की मांग की, उसी के आ, उस पर कोर्ट ने यह कहा कि आरोपी गंभीर व गैर जमानती अपराध में शामिल है, इसलिए रिमांड ना देने का सवाल ही नहीं उठता। साफ तौर पर कोर्ट की तरफ से कहा गया है। और जिस तरीके से लगातार प्रदर्शन जो है वो देखने को मिले, लगातार माफ कीजिएगा सपोर्टर जो है वो समर्थन देते हुए नजर आए, जहां पर जम्मू जीएमसी में बीते समय की बात करें तो बीते समय में जिस तरीके से जीएमसी के बाहर जो है वो समर्थन देते हुए सपोर्टर नजर आए, जहां पर उनका साफ तौर पर यह कहना था कि कहीं ना कहीं Choudhary Lal Singh को जो है वो फंसाया जा रहा है। और बीते समय की अगर बात करें तो Choudhary Lal Singh जहां गांधीनगर हॉस्पिटल में काफी ज्यादा तबीयत उनकी खराब थी और उन्हें गांधीनगर हॉस्पिटल में पहले भर्ती किया गया और उसके बाद उन्हें जम्मू के जीएमसी में रेफर किया गया। उसके बाद जब यानी कि देर दोपहर ED जो है वो जब Choudhary Lal Singh को वहां से लेके जा रहे थे और Choudhary Lal Singh का ये बड़ा आरोप सामने आया है कि उनका प्रॉपर तरीके से इलाज नहीं किया गया, उनका यानी कि जबरदस्ती डॉक्टर के साइन जो है वो करवाए गए ताकि ED उन्हें वहां से लेके जाए। लेकिन इस वक्त बड़ी खबर सामने आ रही है कि ED की तरफ से यानी कि ED के वकील की तरफ से जो है अश्वनी नाम मैं आपको बताती चलूं, अश्वनी खजूरिया नाम बताया जा रहा है, जो कि ED के विशेष वकील है। उन्होंने 14 दिन का रिमांड मांगा, लेकिन सुनवाई के बाद जो है वो ED को 7 दिन का ही रिमांड दिया गया। और साथ ही साथ जब Choudhary Lal Singh के वकील ने बीमारी का हवाला दिया और कोर्ट से रिमांड ना देने की मांग की गई, तो कोर्ट ने साफ तौर पर यह कहा कि रिमांड ना देने का सवाल ही नहीं उठता। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि कोर्ट ने उचित चिकित्सा जांच कराने और वकील नियुक्त कराने की अनुरोध को मान लिया। आ, यानी कि 7 दिन की रिमांड पर जो है वो Choudhary Lal Singh रहेंगे। और जिस तरीके से पहले यानी कि आ, मांग जो है वो चौदह नवंबर तक, माफ कीजिएगा, चौदह नवंबर तक जो है वो ये मांग किया, माफ कीजिएगा, 14 नवंबर तक जो है वो ED की रिमांड में जो है वो Choudhary Lal Singh रहेंगे। और जिस तरीके से रिमांड जो है वो मांगी जा रही थी, यानी कि 14 दिन तक जो है वो रिमांड मांगी जा रही थी, लेकिन वहीं पर 7 दिन की फिलहाल रिमांड जो है वो दी गई है। ED को जो है यानी कि Choudhary Lal Singh ED के हवाले जो है वो कर दिया गया है। और जिस तरीके से लगातार जो है सपोर्टर्स नजर आए जीएमसी के बाहर या फिर ED कार्यालय की बात करें तो वहां पर भी सपोर्टर जो है वो नजर आए, जहां पर समर्थन दिया गया। और लगातार यही कहा जा रहा है सपोर्टर्स की तरफ से कि Choudhary Lal Singh को जो है वो फंसाया जा रहा है, कहीं ना कहीं Choudhary Lal Singh के साथ जो है वो अन्याय हो रहा है। और वहीं पर Choudhary Lal Singh का भी बड़ा आरोप, जब उन्हें ED जीएमसी अस्पताल से लेके जा रही थी तब एक बड़ा आरोप जो है वो Choudhary Lal Singh की तरफ से, यानी Choudhary Lal Singh ने कहा कि उनका प्रॉपर तरीके से इलाज नहीं करवाया गया, उनका जो यानी कि जो डॉक्टर उन्हें ट्रीट कर रहे थे, ट्रीटमेंट जिन डॉक्टर के पास था उस डॉक्टर से नहीं, हालांकि दूसरे डॉक्टर से जो है वो साइन करवाया गया और वो भी जबरदस्ती साइन करवाया गया। बड़ा आरोप जो है वो Choudhary Lal Singh की तरफ से लगाया गया है कि प्रॉपर तरीके से जीएमसी में उनका इलाज नहीं हुआ। लेकिन फिलहाल जो खबर सामने आ रही है कि ED को जो है वो 7 दिन की रिमांड, यानी कि Choudhary Lal Singh की जो है वो 7 दिन की रिमांड ED को सौंपी गई है, जहां पर 14 दिन की रिमांड की मांग की गई, लेकिन वहीं पर कोर्ट ने जो है वो 7 दिन की रिमांड जो है वो दी गई है। और जिस तरीके से बीमारी का हवाला भी, यानी कि Choudhary Lal Singh के वकील की बात करें तो उन्होंने बीमारी का हवाला भी दिया, लेकिन वहीं पर कोर्ट ने साफ तौर पर यह कहा कि रिमांड ना देने का सवाल ही नहीं उठता। लगातार तस्वीरें हमने आपको दिखाई कि किस तरीके से जीएमसी के जीएमसी अस्पताल के बाहर जो है वो सपोर्टर्स नजर आए, समर्थन देते हुए नजर आए। और लगातार कल बीते समय की बात करें तो बीते समय देर दोपहर ED जो है वो उन्हें ED के ऑफिसर्स, ED के ऑफिशियल्स जो है वो उन्हें यानी कि Choudhary Lal Singh को वहां से लेके गए, कोर्ट में पेश किया गया। और कोर्ट से जब अश्वनी अश्वनी खजूरिया ने, जो कि ED के विशेष वकील है, उन्होंने जब 14 दिन की रिमांड मांगी तो कोर्ट ने सुनवाई में जो है उन्हें से केवल 7 दिन की रिमांड जो है वो दी गई है। और आने वाले समय में अब देखने को मिलेगा कि आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है, क्योंकि जिस तरीके से लगातार आरोप जो है वो Choudhary Lal Singh पर, यानी कि सपोर्टर्स का ये कहना है कि Choudhary Lal Singh पे जो है यानी कि आरोप लगाए जा रहे हैं और जिस तरीके से यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जो है वो ED ने Choudhary Lal Singh को गिरफ्तार किया और फिलहाल वो 7 दिन की रिमांड पर है। और जिस तरीके से लगातार सपोर्टर्स का ये कहना है कि कहीं ना कहीं Choudhary Lal Singh के साथ जो है वो अन्याय किया जा रहा है। Choudhary Lal Singh जो कि जम्मू की आवाज़, जम्मू के लोगों के लिए, जम्मू के आम जनता के लिए आवाज़ उठाते हैं और उन्हीं आवाज़ को जो है उसी आवाज़ को दबाया जा रहा है। जहां पर सपोर्टर्स ये कहते हुए भी नजर आए कि डोगरों को अब जाग जाना चाहिए, डोगरों को अब जो है वो सड़कों पे आ जाना चाहिए, क्योंकि एक ही Choudhary Lal Singh है जो कि जम्मू की आवाज़ उठाते हैं। जम्मू में जो भी यानी कि जो भी जिस तरीके से बात करें कि जो जम्मू में जो भी जिस तरीके से कोई भी मुद्दे हैं और जम्मू की आवाज़ जो है, जम्मू की डोगरों की जो आवाज़ है वो Choudhary Lal Singh है। फिलहाल जाते जाते मैं आपको फिर बताती चलूं कि इस वक्त रिमांड यानी कि 7 दिन की रिमांड दी गई है, ED को सौंप दिया गया है, जहां पर 14 दिन की रिमांड का मांग किया गया था, लेकिन कोर्ट ने जो है फिलहाल 7 दिन की रिमांड दी गई। आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है वो भी आपसे साझा करेंगे, लेकिन फिलहाल ये बड़ी खबर सामने आ रही है कि पूर्व मंत्री यानी कि मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में गिरफ्तार पूर्व मंत्री Choudhary Lal Singh को फिलहाल जो है वो 7 दिन की रिमांड पर जो है वो रखा गया है, यानी कि ED को जो है वो सौंप दिया गया है। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन पर राय भी जरूर रखिएगा। मुझे दीजिए इजाजत, बने रहिए JK24 के साथ, शिल्पा शर्मा के साथ। नमस्कार।